इस प्रतिवा दिवेधी, असिस्टेंट प्रोफेसर इन आर्की कॉलिज अपार्मिसी नैनी इस वीडियो लेक्चर इस फॉर दीफार्म फर्स्ट यर और सब्जेक्ट इस बायो केमिस्ट्री तो टुडें वी आर्डिस्कूसिंग अबाउट डिसॉर्डर ओफ लिविड मेटाबोलिजम पिछले लेक्चर में मैंने आपको कोलेस्टरोल के बारे में बताया था उसकी कनवर्जन के बारे में बताया था आज है कि कौन कौन से डिसॉर्डर जो है वो असोसियेटेड होते ह है लिविड मेटाबोलिजम के तुरू ठीक है तो इसमें सबसे पहले चीज आप यह जाने कि जो लिविड होते हैं यह मेजर सोर्स होते हैं एनरजी के यह आपकी बॉड़ी को सबसे जादा एनरजी जो है वो फैट लिपेड या कोलेस्टरोल के फॉर्म में ही मिलती है तो कन्वर्जन होता है इसी वज़े से आपकी बॉड़ी फॉर्दर वर्ट कर दी है अब यह जो डिसॉर्डर टाउम है यह इसले बोला गया है क्यूंकि आपका जो फैट है अगर आपकी बॉड़ी में एक्यूमिलेट होने लगा क्यूं क्यूंकि आपकी सबसे बड़ी चीज ह वह उसकार खुड़ी फैड़ी करना हुआ है किसी भी यह से PayPal कीज़सिकश्ण को यहां सबमें प्सटाइव्पीड हो गया अतर। यहहीं आपकी अश्य और क पलस्ट अगहीं नीशेघस ओते हैं और और यहां काम करेंगोन के प्पेन हापकी पौर्ड़ी इनके काम करने में कुछ न कुछ एक रिस्ट्रिक्शन लग जाए या कुछ भी प्रॉब्लम्स आ जाए तो यह क्या करता है डिसॉडर शुरू कर देते हैं यह प्रॉपर्ली उसको मेटाबोलाइज नहीं करते जिसके वजह से वह आपकी वाडी में एक्यूमूलेट हो जाता ह है और डिसॉडर फॉर्म करता है तो इसी Computer है लेपीडोस धिस में吸 स्मीकेमृ आपकि वोरी में अगर लेडस मेंwood लेट फैप्लेट में पर अ क्टिशन को बोता है अनिपलेटोसिस यह के वो एप लगुन को करती में तो प्रतर प्रॉटियुट्र को प्रोद्यूस करते है अभी आता है आपका जन्रल की जन्रल जो आपका नॉर्मल प्लाज्म कोलस्ट्रोल लेवल की रेंज कितनी होती है 150-200 mg पर डियल यह मैंने अर्डी बता चुकियों मैं कि 200 mg पर डियल इसकी रेंज होती है इससे अबब अगर जाता है तो यह आपकी बॉडी में डिसॉर्डर प सकती है जो अग्यकोल कोलेस्ट्रोल या अपकी बॉडी में किकली कित्रूध में तोनी के टोटल पार्ट्स को एनर्जी प्रोडियूस होती है अब यह लिपो प्रोटीन जो है यह भी फॉर्दर कितने टाइप के होते हैं मेज़र तीन टाइप के होते हैं LDL HDL and VLDL LDL means low density lipoprotein HDL high density lipoproteins and VLDL means very low density lipoproteins तो यह तीन टाइप के lipoproteins आपकी बॉड़ी में present होते हैं जो आपके lipids cholesterol को carry over करते हैं आपकी बॉड़ी में LDL का LDL को bad cholesterol भी बोलते हैं और HDL को good cholesterol भी बोलते हैं क्योंकि अगर आपकी बॉड़ी में LDL का level high होने लगता है तो यह क्या करता है आपकी बॉड़ी के लिए बहुत harmful होता है यह further heart की disease को produce कर सकता है जबकि HDL को होता है यह high density lipoproteins होते हैं यह high density lipoproteins अगर आपकी बॉड़ी में increase होते हैं तो यह आपकी बॉड़ी के लिए हांपुल होता है जनरली इनकी रेंज होती है 70-200 mg पर डियल अगर यह 200 mg पर डियल से आपका LDL लेवल ऊपर चला गया तो यह disorder कर सकता है HDL का लेवल अगर 30 से नीचे इसकी जनरल रेंज है 30-60 mg पर डियल अगर HDL लेवल आपका 30 mg से बिलो चला जाता है तो आपकी बॉड़ी के लिए काफी जादा हांपूल होता है इसलिए HDL को good cholesterol बोला जाता है बेसिकली जो भी आपके unsaturated fatty acids होते हैं उन्हें HDL वो ज्यादा high level में produce करते हैं HDL को increase करते हैं आपकी बॉड़ी में चिक यह तो हुए जनरल इंट्रोडक्शन के लिपोडोसिस क्या होता है और लिपोडोसिस क्या होते हैं अब आता है आपका major part की disorders कौन कौन से disorders produce कर सकता है है आपका cholesterol या lipids अगर वो accumulate हो जाता है आपकी बॉड़ी में सबसे जो एक चीज या लखिए कि लिपिड या fats है या आपकी बॉड़ी में सबसे जादा किसको अफेक्ट करता है हार्ट किडिनी और लिवर हार्ट किडिनी और लिवर को सबसे जादा अफेक्ट करता है फैट या लिपेड या कोलेस्ट्रॉल चेक तो इसी में है कि disorder है hyper cholesterol है सबसे major disorder है obesity fatty liver atherosclerosis CHF means coronary heart failure CAD means coronary artery disease angina factories यह सारी सारी जो disorder है यह बिसिकली आपके fatty acid लिपिडोसिस या fatty acid या cholesterol के accumulation की वज़े से ही होते हैं तो major इसमें introductory part था यह कि disorder कौन कौन से होते हैं lipoproteins क्या होते हैं आपका general range कितनी होती है चीक है तो यह है घ्री जामके अटेडरों लिपिडाओण P